नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आदित्य और आप देख रहे हैं Dj Light Tricks. दोस्तों आज का video में आप लोग यहां पर देख रहे हैं अभी चार पार लाइट जो रनिंग हो रहा है ये एक स्टैंड में लगा हुआ है और इसकी प्रोग्रामिंग मैंने इससे पीछे वाले video में डाल दी है दोस्तों। जिनको ये वाला डिजाइन का प्रोग्रामिंग देखना हो इस video का डिस्क्रिप्शन आप लोग चेक कर सकते हैं, लिंक मिल जाएगा, जाकर उस video को देख सकते हैं। तो दोस्तों आज का video में आप लोग को नया डिजाइन बना के दिखाने वाले हैं इसी पार लाइट में, जो कि चार पार लाइट हमने लगा रखा है Dmx 512 इसकी प्रोग्रामिंग होने वाली है। दोस्तों काफ़ी लोगों का डिमांड रहता है फ्लैशिंग कैसे करें, तो आज का video पूरा डिटेल में बताने वाले दोस्तों पारलाइट में फ्लैशिंग कैसे किया जाता है, क्या कोडिंग रखना है, तो सारा कुछ आज का video में रहने वाला है। तो video को लास्ट तक पूरा देखिए दोस्तों। video अच्छा लगे तो video को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा डीजे वाले दोस्तों के साथ, और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों आज के video को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो भी डिज़ाइन रनिंग हो रहा है इसकी प्रोग्रामिंग इससे पिछले video में हो चुका है और कोडिंग क्या रहने वाला मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ दोस्तों। ये जो फर्स्ट पार लाइट है इसमें डी डबल जीरो वन है, इससे आगे डी जीरो सत्रह है, इसके बाद डी जीरो तैंतीस और ये लास्ट में लगा हुआ है इसमें डी जीरो उनचास। दोस्तों यहाँ पर चार पार लाइट में अलग अलग हम कोडिंग करके रखे हैं ताकि इस तरह का रनिंग हम उसमें ऐड कर पाएँ। दोस्तों आज का video में आप लोगों को फ्लैशिंग कैसे करना है वो बताने वाला हूँ। तो फ्लैशिंग करने के लिए अगर आप चाहते हैं तो सारे पार लाइट में एक कोडिंग रख सकते हैं, जैसे डी डबल जीरो वन सारे पार लाइट में रखेंगे तो भी ये सेटिंग काम करेगा, जो कि फ्लैशिंग वाला सेटिंग है। तो दोस्तों फिलहाल मैं यहाँ पर जो चारों पार लाइट में अलग अलग कोडिंग है तो मैं यहाँ पर अलग अलग ही काम करके दिखाता हूँ। ये देखिए एक बार डी एम एस को ऑफ करके ऑन कर देते हैं दोस्तों, ये सारा पार लाइट अभी ऑफ हो चुका है। और दोस्तों अगर आप सारे पार लाइट में डी डबल जीरो वन डाल देते हैं तो ये स्क्वायर नंबर वन केवल एक काम करेगा और बाकी से कोई मतलब नहीं है। एक ही बटन को प्रेस कीजिए और एक ही बटन को दबा दबाने के बाद यहाँ पर देखिए रेड कलर को हम लाते हैं तो रेड कलर अभी हमारा केवल एक पार लाइट में है। दोस्तों डबल जीरो वन सारा पार लाइट में रहता तो सारा पार लाइट एक साथ एक कलर में आ जाता है। तो यहाँ पर फिलहाल मैं चार बटन को ऑन करता हूँ दोस्तों और यहाँ पर चारों की एक बार उठा देता हूँ। ये देखिए हमारा रेड कलर आ चुका है। दोस्तों अगर रेड कलर को आप लोग को फ्लैशिंग करना हो मैनुअली, तो मैनुअली फ्लैशिंग करने के लिए यहाँ पर फाइव नंबर जो स्लाइडर आता है, ये देखिए फाइव नंबर वाला स्लाइडर, इसे धीरे धीरे उठाना है। ये देखिए ये रहा फ्लैशिंग का स्पीड। तो दोस्तों आप लोग को जितना भी स्पीड आप अच्छा लगे, जो आप लोग को लगे कि ये फ्लैशिंग सही हो रहा है, उतना स्पीड स्लाइडर को उठा करके और छोड़ देना है। तो फिलहाल मुझे इतना स्पीड अच्छा लग रहा है कि ये सही परफेक्टली फ्लैश कर रहा है। दोस्तों अगर आप लोगों को कलर चेंज करना हो फ्लैशिंग के दौरान ही, तो यहाँ पर जैसे कि रेड कलर में भी था और इसको कर देना है ब्लू कलर में, तो ये देखिए ब्लू कलर वाला स्लाइडर को उठा के छोड़ दिए तो ये ब्लू कलर में फ्लैशिंग करने लगा। और अगर यहाँ पर दोस्तों रेड ग्रीन ब्लू तीनों को उठा के छोड़ देते हैं तो ये बन जाएगा वाइट कलर, और वाइट कलर की फ्लैशिंग का जवाब नहीं है दोस्तों। वाइट कलर की फ्लैशिंग काफ़ी ज़बरदस्त होता है। दोस्तों यहाँ पर अभी हॉल में पूरा लाइट है, इंजोरा है, इसी के लिए आप लोग को लाइट थोड़ा कम लग रहा होगा, बाकी लाइट काफ़ी ज़बरदस्त है दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों यहाँ ये देखिए मैंने सारा पार लाइट का हेड जो है ऊपर करके रखा हुआ है।
और ये मैं अभी नीचे से वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए आप लोगों को लग रहा होगा ब्राइटनेस कम है। बाकी दोस्तों यहाँ पर चपटी वाली पार लाइट है, ब्राइटनेस काफ़ी हैवी रहने वाली है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर कोई भी कंपनी का आप पार लाइट यूज करते हैं कोई मैटर नहीं करता है। D double zero one coding डाल दीजिएगा। अगर जिस पार लाइट में डी डबल जीरो वन काम नहीं करता होगा उसमें आप ए डबल जीरो वन वाला कोडिंग डालिएगा, काम कर जाएगा परफेक्टली। तो चलिए दोस्तों इस सेटिंग को हम चेस में कैसे ऐड करते हैं वो मैं आज दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले हमें पेज क्रिएट करना होगा, उसके बाद चेस में इसकी फ्लैशिंग वाली प्रोग्रामिंग को ऐड कर देंगे। तो चलिए पहले पेज बनाते हैं। तो पेज बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले प्रोग्राम वाले बटन को लॉन्ग प्रेस करके रखना होगा और बैंक में आ जाता है अब 104, क्योंकि 103 बैंक तक हमारा प्रोग्रामिंग ऐड था। ये देखिए सिंगल सिंगल पार लाइट वाली, और चार में बिल्कुल खाली है, कुछ नहीं है। तो चलिए आज बैंक नंबर चार में ऐड करेंगे फ्लैशिंग वाली प्रोग्रामिंग को। तो अगर आप दोस्तों यहाँ पर कोई भी कलर में बनाना चाहते हैं, जैसे रेड कलर में अगर बनाना चाहते हैं तो रेड कलर की यहाँ पर फ्लैशिंग करेंगे और इसे मिडी एड सीन नंबर वन में ऐड कर देंगे। और यहाँ पर दोस्तों मैं फ़िलहाल फ्लैशिंग में वाइट कलर को यूज करने वाला हूँ। तो वाइट कलर को सबसे पहले फ्लैश करेंगे फाइव नंबर वाले स्लाइडर से, ये देखिए। और अभी हमारी पार लाइटें यहाँ पर काफ़ी अच्छा तरह से फ्लैशिंग कर रही है। और दोस्तों इसे ऐड कर देंगे मिडी एड सीन नंबर वन पे। दोस्तों अगर आप लोग को स्पीड कम या ज़्यादा लगे तो आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं फाइव नंबर स्लाइडर से, यहाँ पर कम या ज़्यादा हो सकती है। तो फिलहाल मैं इसे ऐड कर दिया हूँ मिडी एड सीन नंबर वन पे। और अब इस प्रोग्रामिंग को दोस्तों हम सेव करेंगे। सेव करने के लिए वापस सारे स्लाइडर को डाउन करेंगे, स्कैनर को बंद करेंगे और यहाँ पर प्रोग्राम वाले बटन को लॉन्ग प्रेस करके रखना है और ब्लैक आउट कर देंगे। अब दोस्तों अगर इसे आप प्रोग्रामिंग में चलाना चाहते हैं तो उसके लिए चेस ऐड करना पड़ेगा। ये देखिए प्रोग्राम को लॉन्ग प्रेस करके रखें और बाद चेस नंबर टू को ऑन करना होगा और बैंक में एक सौ चार लाते हैं। ये देखिए स्कैन नंबर वन को दबाएं तो ये बढ़िया तरीका से फ्लैश कर रहा है दोस्तों परफेक्टली। और इसे ऐड करना है दोस्तों, ये मिडी ऐड वाला बटन है, इसे कंटिन्यू फिफ्टी टाइम प्रेस करना है गिनत करके। तो दोस्तों इसे मैं कंटिन्यू सिक्सटी टाइम प्रेस कर दिया हूँ। और अब यहाँ पर इसे प्रोग्रामिंग को लॉन्ग प्रेस करेंगे और करेंगे ब्लैकआउट। अब दोस्तों अगर आप प्रोग्राम में इसे चलाना चाहते हैं, सबसे पहले एक बार मैं डीएमएस को ऑफ कर देता हूँ और उसके बाद डीएमएस को ऑन करता हूँ। देखिए डीएमएस को ऑन होते ही सारे पार लाइट अभी ऑफ हो चुके हैं। और अब दोस्तों यहाँ पर चेस नंबर वन को एक बार दबाएंगे और जो इसे पीछे वाली प्रोग्रामिंग चल रही थी उसे एक बार चला के दिखाते हैं। ये देखिए ऑटो वाला बटन है, इसे एक बार प्रेस करेंगे और स्पीड वाले स्लाइडर को उठा के छोड़ देंगे। तो ये देखिए दोस्तों ये रनिंग वाली प्रोग्रामिंग हमारी चल रही है। दोस्तों इसी का बीच में अगर आपको कभी कभी फ्लैशिंग डालना है तो ये देखिए जो दो नंबर वाला बटन है इसे एक बार दबा देना है। ये देखिए ये फ्लैश करना स्टार्ट कर दिया। फिर बंद करना है तो दोबारा इसी को प्रेस कर दीजिए, बंद हो गया।
यानी कि फ्लैशिंग चालू करना है तो दो नंबर वाले बटन को एक बार प्रेस कीजिए, ये थोड़ा समय तक आपने फ्लैशिंग चल रहा है। इस फ्लैशिंग को फिर से बंद करना है तो वापस से दो नंबर वाले बटन को प्रेस कर दीजिए। ये देखिए वापस से ये रनिंग वाला डिज़ाइन ऑटोमेटिकली से चलने लगेगा और कुछ नहीं इसमें करना है दोस्तों। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज का प्रोग्रामिंग को आप समझ गए होंगे। फिर भी अगर किसी को कुछ डाउट रह गया हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई आपको बहुत ही जल्द देने का प्रयास करूँगा। तो चलिए दोस्तों आज के video में इतना ही, फिर मिलते हैं कोई नेक्स्ट video में कोई नई डिजाइनिंग को लेकर के। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।